Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So friends, finally एक और वीडियो लेकर आ गया हूँ। आज हम जो है फुल battery drain test करेंगे अपने dizo watch R की। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो चार्जिंग जो है स्मार्ट वॉच की हंड्रेड परसेंट है। मैं आपको दिखा देता हूँ, हंड्रेड परसेंट चार्ज करके रखा हुआ है और ब्राइटनेस यहाँ पे हम पूरी फुल करके जो है यहाँ पे battery drain test करेंगे। जो है इसमें स्मार्ट वॉच में मैं जो है स्टॉप वॉच ऑन करूँगा ताकि जो है डिस्प्ले ऑन रहे, स्क्रीन ऑन टाइम जो है मैं आपको battery drain test करके दिखाऊंगा पूरा फुल जो है स्क्रीन ऑन करके आपकी battery ड्रेन होने में इस स्मार्ट वॉच की dizo watch R की कितना टाइम लेगी। तो साथ साथ हमारे पास स्मार्टफोन भी है, उसमें मैं स्टॉप वॉच उसमें भी जो है स्टार्ट करके पूरा आपको दिखाऊंगा कि टोटल टाइमिंग क्या जो है यहाँ पे लगती है स्मार्ट वॉच को battery ड्रेन करने में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ आपको ये भी बता देते हैं कि इस स्मार्ट वॉच की जो है प्राइसिंग जो है थर्टी फाइव हंड्रेड है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ आपको यह है स्मार्ट वॉच मिल जाएगी। battery इसमें टू एटी एम एच है। battery काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है मिल जाती है यहाँ पे as compare to other watches. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। जो है स्मार्ट वॉच में अपने जो है टाइमिंग स्टार्ट कर देता हूँ स्टॉप वॉच, साथ साथ आपको स्मार्टफोन में भी जो है स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। फिर आपको जो है नेक्स्ट हम दिखाते हैं एक घंटे बाद की जो है कितनी जो है battery यहाँ पे यूज़ हुई है। सो यहाँ पर वन आवर कंप्लीट हो चुके हैं, आप देख सकते हो स्मार्ट वॉच में स्टॉप वॉच में यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ जो है। फिर आपको दिखा देता हूँ कि जो है टोटल कितनी जो है यहाँ पे battery जो है ड्रेन टेस्ट जो है हमारी जो हम कर रहे हैं, कितनी टोटल battery यहाँ पे ड्रेन हुई है स्मार्ट वॉच की। सो आप देख सकते हो यहाँ पे एटी थ्री परसेंट यहाँ पे battery शो कर रहा है। एक घंटे में यहाँ पे सेवनटीन परसेंट battery ड्रेन हुई है। सो नेक्स्ट हम आपको फिर से जो है थोड़ी देर बाद दिखाएंगे, जो है एक दो घंटे बाद फिर आपको दिखाते हैं कितनी battery यहाँ पे ड्रेन होती है। सो आप देख सकते हो टोटल टू आवर्स जो है यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। टू आवर्स में जो है कितनी battery ड्रेन हुई है हम आपको दिखा देते हैं। स्मार्ट वॉच की dizo watch R की जो है battery कितनी जो है यहाँ पे बचती है दो घंटे के बाद। जो battery आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल battery यहाँ पे आप देख सकते हो सेवेंटी सिक्स परसेंट अभी battery battery यहाँ पे आपको शो कर रही है। तो नेक्स्ट हम आपको फिर से थोड़े एक आध दो घंटे बाद आपको फिर से दिखा देते हैं कि कितनी battery बचेगी। सो आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल जो टाइमिंग हो चुकी है battery ड्रेन होने की पाँच घंटे हो चुके हैं। स्टॉप वॉच पे यहाँ पे दो घंटा शो कर रहा है। दो घंटे जो है तीन घंटे के बाद फिर से जब मैंने दो घंटे का यहाँ टेस्ट किया तो आप टोटल फाइव आवर्स में देख सकते हो कितनी यहाँ पे battery अभी भी बची है। फिफ्टी सिक्स परसेंट अभी भी बची battery यहाँ पे आपको जो है शो कर रही है, बची है। पाँच घंटे टोटल हो चुके हैं। फिर दो घंटे बाद हम आपको दिखाएंगे कितनी battery यहाँ पे हमारी स्मार्ट वॉच की ड्रेन होती है। टोटल यहाँ पे सेवन आवर्स हो चुके हैं स्मार्ट वॉच को। तो दिखाते हैं आपको कितनी battery यहाँ पे सात घंटे में ड्रेन होती है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो 47 परसेंट battery अभी भी जो है बची है, सात घंटे टोटल हो चुके हैं battery drain test को करते हुए। सो अब हमको फिर से तीन चार घंटे बाद फिर से दिखाएंगे कि जो फाइनल कितने battery बचती है। अब यहाँ पे टोटल आप देख सकते हो बारह घंटे हो चुके हैं हमें battery ड्रेन करते हुए, सुबह से पूरी शाम हो चुकी है यहाँ पे। ऑलमोस्ट अभी जो है टाइमिंग दस ग्यारह बज रहा है रात के, तो जो है ग्यारह बजे से सुबह जो है सुबह रात के ग्यारह बजने वाले ऑलमोस्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे जो है टोटल बारह घंटे हो चुके हैं battery ड्रेन का टेस्ट करते हुए। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी अभी भी battery यहाँ पे शो कर रहा है। सेवन परसेंट अभी भी अगर आप विजिबल हो आपको तो देख सकते हो सेवन परसेंट अभी भी यहाँ पे battery दिखा रहा है। सो, मैंने यहाँ पर फिर से जो है स्टॉप वॉच जो है स्टार्ट कर दिया था स्मार्ट वॉच में। थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे जो है बारह बज के पाँच मिनट पे ऑटोमेटिक यहाँ पे जो है स्मार्ट वॉच बंद हो गई थी। आपको मैं दिखा देता हूँ वो। सो फाइनली यहाँ पे स्मार्ट वॉच जो है बंद हो गई है। सो टोटल जो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड बारह घंटे छः पाँच मिनट में जो है टोटल फुल battery ड्रेन हुई है हमारे डीजो स्मार्ट वॉच की। तो यहाँ पे बहुत लोगों ने जो है कमेंट किया था हमारे जो है अनबॉक्सिंग की वीडियो में कि जो है battery ड्रेन का इशू आ रहा है, तो मैंने पूरी फुल ड्रेन टेस्ट यहाँ पे कर ली है और चार्जिंग भी टेस्ट मैंने किया है। तो आप देख सकते हो अभी आगे चार्जिंग भी मैं कर रहा हूँ। तो आप जो है मुझे यहाँ पे कोई इशू देखने को नहीं मिला battery drain test में। तो यहाँ पे हम चार्जिंग भी टेस्ट कर लेते हैं।
चार्जिंग की अगर बात करते हैं तो चार्जिंग मैंने जो है वीवो के अडाप्टर से 18 वाट के अडाप्टर से मैंने चार्जिंग करी है। तो जल्दी से स्मार्ट वॉच को charging Test स्टार्ट कर देते हैं।
Charging Test स्टार्ट कर दिया है, फिफ्टीन मिनट्स बाद आपको दिखाएंगे चार्जिंग कितनी हुई है हमारी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पंद्रह मिनट में जो है फोर्टी फाइव परसेंट चार्ज हो चुका है। नेक्स्ट आपको फिर से दिखाएंगे थोड़ी देर बाद। टिल then video को अगर नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें, चैनल को लाइक कर दें। सो टोटल यहाँ पे एक घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। दिखा देते हैं आपको चार्जिंग यहाँ पे कितनी हो चुकी है। सेवेंटी एट परसेंट आप देख सकते हो एक घंटे में सेवेंटी एट परसेंट जो है हमारा स्मार्ट वॉच चार्ज हो चुका है। फिर से थोड़ी देर बाद आपको दिखाते हैं। सो यहाँ पे डेढ़ घंटा हो चुका है, नाइन्टी सेवन परसेंट जो है स्मार्ट वॉच चार्ज हो चुकी है। आप देख सकते हो दो तीन तीन परसेंट बचा है, थोड़ी देर में यहाँ पे तीन चार पाँच मिनट में जो है स्मार्ट वॉच चार्ज हो जाएगी। तो फाइनली एक घंटा चौंतीस मिनट पे जो है स्मार्ट वॉच हमारी फुल जो है यहाँ पे चार्ज हो चुकी है, हंड्रेड परसेंट आपको दिखा देता हूँ। battery आप देख सकते हो current battery hundred percent, total charging time एक घंटा चौंतीस मिनट। फ्रेंड्स अगर आपको जो है वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी वीडियोज़ हमारे चैनल पे आपको मिलती रहेगी। Till then thank you so much for watching my videos.